आज मैं आपको बताने वाली हूँ कोरोना वाइरस कोविड-19 से बचने के लिए क्या साउधानी बरतनी चाहिए तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं तो फ्रेंड्स आपने देखा होगा कोरोना वाइरस कितने तेजी से फेल रहा है तो इसे फेलने से बचाने के लिए आज मैं कुछ बाते बताऊंगी जो आपको करनी चाहिए और कुछ नहीं करनी चाहिए तो सबसे पहले stay home stay safe मतलब घर पे रहिए सुरक्षित रहिए ज़्यादा से ज़्यादा टाइम आप अपने घर पे बिताई पर 24 hours घर पे रहना तो possible नहीं है कुछ important सामन लेने के लिए हमें घर से बाहर निकलना पड़ता है तो ध्यान में रखिए घर से बाहर निकलते समय चेरे पर मास्क या रूमाल लगाना जरूरी है बाहर कुछ भी सामन खरिबते समय आप cash की बजाए online payment करें बाहर से घर पे आने के बाद सबसे पहले hand wash sanitizer या soap से अपने हाथ को अच्छे से दो ले अगर आपने कुछ green vegetables खरी दिये तो घर पे सबसे पहले उनको नमक के पानी स से दो लिजिए और फिर बाद में उसका इस्तमाल करें जब भी आप घर से बाहर निकलेंगे तो बीड की जगह पे जाना अवाइड करें और बार बार अपने आख नाक और मूँ को नाच हुए COVID-19 coronavirus से बशने के लिए आपको आपकी immunity power बढ़ाने ज़रूरी है इसके लिए आप घर का ही अच्छा diet लिए for example high protein high vitamin वाला खाना खाए और हो सके तो उबला हुआ पानी पिए गरम पानी पिए COVID-19 से बशने के लिए रोजाना एक्सेसेट करें और प्रे निंद लिजी अगर आपको सर्बी खासी या थकम जैसा लग रहा हो तो जल्द से जल्द नजदी की हस्पताल या डॉक्टर के पास जाकर अपनी जाच करवाई खासते और चीटते समय अपना हाथ मूँपर रखे या फिर हैंकरशिप का इस्तमाल करिए पबलिक प्लेस में किसी से मिलते समय एक मिटर की दूरी बनाये रखें अगर आपके घर पे गोई आये तो उनको उनके जूते घर से बाहर निकालने को बोलिए फ्रेंड्स कोरोना वाइरस COVID-19 से बचने के लिए मास्क या रूमा लगाना बहुत ज़रूरी है अगर आपके साथ कोई बात कर रहा हो और उसने मास्क नहीं लगाया हो तो उसके साथ बात करना अवाइड कीजी अगर आप सोसाइटी या अपार्मेंट में रह रहे होंगे तो कोई भी कॉमन मीटिंग का आयोजन ना करिए फेस टू पेस कम्यूनिकेशन के बजाए आप कम्यूनिकेशन के लिए इमेल वाटसप इनका यूज करे तो ज़्यादा अच्छा है घर में चोटे बच्चे और बुड़े बीमार ना पड़े इसके लिए ज्यादा ध्यान दे तो आपने सुना होगा प्रिकोशन इस बेटर देन क्यूर तो आज मैंने जो भी बताया है जो भी टिप्स दीए उसका स्ट्रिक्ली फॉलो करो इससे आपको कोरोना वायरस होने से आप बच सकते हो तो फ्रेंट्स स्टे होम स्टे सेफ आज के लिए बस इतना ही काफी है आपको अगर मेरा वीडियो अच्छा लगाओ तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर किजिए थैंक्यू